हेलो एब्रिवन आज चुकि यह आत्मत्या की सिरीज चल रही है और फिर मैं आत्मत्या पे एक और बिंदू लेकर करके आयो हलाके जो मैंने पहली वीडियो आत्मत्या पे डाली थी वो एक बहु आयामी थी अगर आप उसके लेक्ष चुकि वीडियो एतनी लंबी हो गई तो एक फैशन है कि शॉट वीडियो देखने का और ये एक अच्छा फैशन है इसमें कोई डाउट नहीं तो मैंने एक आत्मत्या के कारण पे ये वीडियो बनाया है कि आत्मत्या के आखिर कारण क्या है क्योंकि देखे आत्मत्या के परकार आत्मत्या कारण आत्मत्या से बच तो लिए तो आट मत्या के कारण आखिर कोन है आज हम थोड़ासा सा सटह आत्मत्या करते हैं बिजनसमेन आत्मत्या करते हैं आत्मत्या कौन करता है महीला या पूरिफ आत्मत्या कौन करता है पढ़ा लिखा या कम पढ़ा लिखा आत्मत्या कौन करता है ज्यादा कमाने वाला या कम कमाने वाला आत्मत्या आखिर कौन करता है और क्या हम सब आत्मत् तो ये एक बड़ा महत्पूर्ण सवाल है कि आखिरा आत्मत्या कौन करते हैं इसके क्या कारण है और इसको वैग्यानिक तरीके से देखने की जलुवत है इमाईल दर्खाइम की पुस्तक सुसाइड से सुसाइड का हमने स्टडी किया और हमने सोचा कि आत्मत्या कारणों का स कि फिजिक्स को समझना और न्यूटन को नहीं समझना ऐसे ही होगा क्योंकि आत्मत्या पे विशद विशलेशन और सबसे बड़ा विशलेशन जो समाज में किया है सोचल फैक्ट के माध्यम से वो किया है इमाईल दर्खाइम ने फ्रांस के वैग्यानिक है तो जिस तरह से इसको आप समझ रहे हैं और न्यूटन को नहीं समझ रहे हैं तो आपके बारे में अंदाजा लगाया जा सकता है या आइंस्टीन को नहीं समझ रहे हैं उसी परकार के कोई वैग्ती आत्मत्या पे बोले जा रहा है लेकिन वो इमाईल दर्खाइम को नहीं पड़ा जिसने अाइप्मत्या पर ही काम है उसका तो अात्मत्या पे अमेल दरखाइम को समझना ज़रूरी है तोails आप वाइन ट्वाइश समझत हीए घरीब आत्मत्या नहीं करता है डेट से अमेल दरखाइम बताते हैं एंथ्थ और आंकड़्ों का संबंद समाजिक है ऐसी कोई बात नहीं है कि गरीब वैक्ति आत्मत्या करे क्योंकि गरीब वैक्ति आत्मत्या का संबंद जो है दबाओ से है और दबाओ जहेलने की छमता गरीबों में बहुत स्यादा होती है वो कैपेबिलीटी बहुत होती है तो इसलिए वो आत्मत्या करते नहीं हैं और दुनिया में तो ज्यादा गरीब हैं और आत्मत्या की डेटा आत्मत्या की तत्त है वो अमीरों के परती है अमीरों मद्यम वर्क के परती है मद्यम उच्छ मद्यम वर्क के लोग आत्मत्या करते हैं और अमीर आत्मत्या करते हैं अब एक सवाल और परदा होता है क्या मनोवैग्ज्यानिक रूप से विक्षिप्त वैक्ती बिमार वैक्ती आत्मत्या करते हैं जी नहीं अमाल दर्खाम करते हैं मनोवैग ज्यानिक रूप से विक्षिप्त और बिमार वैक्ति आत्मत्या नहीं करते हैं वरना पागल खाना क्यों होता आपने कभी सुना है कोई पागल आत्मत्या कर लिया पागल आत्मत्या कर लेते, पागल मैं आपको यह बताओं, उससे ज़्यादा बिमार कौन है, कोई नहीं है, लेकिन वो आत्मत्या नहीं करता, क्योंकि पागल अपने आपको पागल समझता ही नहीं, तो यह एक अलग बिंदू है, तो बाहराल, साइकोलोजिकल, यानि, कि टे आत्मत्या नहीं करता, यह पहले भी क्लियर क्या जा चुक है, क्योंकि कोई भी वैक्ती दुनिया में ऐसा नहीं है, जिसको टेंसन नहीं है, जब आपने इनसान के रूप में पैदा लिया, तो आपको टेंसन है, जिस दिन आप पैदा होते हैं, उस दिन से आप किसी के होते हैं आप नमास्कार करना सलाम करना यह सारे एक्सपेक्टेशं लोग आप से उम्मीद कर रहें आप कुर्सी करें वह करें तो एक हजार तरह कीजिए जैसे जैसे एक्सपेक्टेशन बड़ता है तो और इनसान यह सोचने कि हमको टेंसन नहीं होगा तो यह एक impossible fact है तो आत्मत्या की वज़ा मनवै ज्यानिक नहीं है तो सवाल है आत्मत्या राजनीतिक है क्या आत्मत्या राजनीतिक भी नहीं है कोई विवैक्ति शक्ति से इसका कोई संबन नहीं है और सक्ता से इसका कोई संबन नहीं कोई विवैक्ती छोटा मोटा भी काम करता है भले उसको सकती नहीं है लेकिन अगर वो संतुष्ट है आराम से जीवन जी रहा है सामाजिक टेंसन नहीं है बैलेंस उसकी लाइफ है वो आत्मत्या नहीं करेगा तो आत्मत्या आखिर है क्या इमाईल दर्खेम क्या तो आत्मत्या को इमाईल दर्खेम समाजिक कहते हैं और ये समाजिक है इसलिए ये समाज इस पर दबाओ डालता है वो कहते हैं समाजिक है आत्मत्या समाजिक कैसे हैं समाजिक इसलिए है पुरानी वीडियो में सारी बाते k McG identify में हम समाज से कितना कटते हैं या जूरते हैं इसका रोल कि जितना समाज से हम जूरें या कटें गे उसी के कॉलडिंग आपको प्रेशर किरिंग होगा और वह प्रेशर सब पर एक जैसा होता है वो क्या बोलते है परेसर क्या सिर्फ अपीरों पर होता है जी नहीं के भी वह होता है अब लाते है और को बैलून लाते हैं कोई बैलून आपमानल ले acqua दस बैलून में हवा बढ़ें तो एक बैलून फूट जाता है और बैलून कंपनी बोलते हैं कंटेंट एक ही है सब एक जैसे बनाए तो क्यों फूटता है परेसर सब परता है और कोई इस परेसर को बरदास नहीं कर पाता है तो क्या है उसमें बोलते हैं कि दबाव सब पर एक CDS qualify करने का दबाव सारे student पे है NDA करने का दबाव सब पे है IIT करने का दबाव सब पे है Medical करने का दबाव सब पे है लेकिन इस दबाव को कौन कितना लेता है ये सबसे important है अब कोई वैक्ति आसानी से लेकर कि उसको कर देता है तो हमें कोई भी चीज आसानी से लेनी चाहिए, लेकिन आप हर काम को आसानी से कैसे लेंगे, आपके बस का ही नहीं है, अब एक मिनट के लिए रात में सोचा, आइस बनेंगे सुबह में, हो जाएगा, तो आप पहले अपनी छमता का भी मुल्ले अंकन करें, ये कोई motivational class ऐसा में चल रही, कुछ भी आप सोच ले, हमने सोच लिया, परदानवंत्री वनेंगे, आसान है, आसान है, हो जाएगा, आप पहली अपनी छमता को जरूर देख लें, इसमें, आप अपने यही बात कहते हैं, मनोवैग ज्यानिक, CH कूले कहते हैं, फ्रायट कहते हैं, आप अप आप अपनी छमता का मुल्ल लिएंगर करें, और चमता का मुल्ल लिएंगर करने के बाद अपने बारे में सोचें किसको डिजर्व करते हैं, मैं तो यह जानता हूं कि एक किलास में 100 विद्यार्टी होते हैं 50 विद्यार्टी कहते हैं आई इस की तैयारी करेंगा और सचाई है कि उसमें एक शायद कोई एक डिजल्व करता होगा इसकी तैयारी के लिए तो यह तो डेटा है तो बहराल इस चीज को हमें समझने की करगे आत्मत्या का आंकरा क्या है आत्मत्या की यह कारण है तो बहराल मैं उमीद करता हूं कि आ आप लोग इसविषय को अच्छे से समझें होंगे और नेक्स्ट वीडियो में और भी आपका अगर कौई प्रश्न होगा तो कॉमेंट बॉक्स में आप प्रश्न करेंगे थ अग।